बुर्मारिंग बच्चों पिछली क्लास में लोग ने एक्सराइस 10.3 की थी आज हम लोग एक्सराइस 10.4 करेंगे यहां देखो एक्सराइस 10.4 पेज नमबर 153 ठेक इसमें सब्ट्रेक्शन करना है केजी और 89 केजी जैसे दिया हुआ केजी और ग्राम वाले में इसमें हमें स करके बताऊंगा बाकी के आप करेंगे याल लग ओशन मैं करूंगा बाकी क्या करेंगे. अब देखो 89 केजी 520 ग्राम है और 29 केजी 424 ग्राम है इसमें से माइन珍स करना है पहले हिदासे शुरूब करेंगे चैन न में से 4 गया 6 हो गया, यहां 1 बच्चा, तो 1 ले लेंगे, तो 11, 11 में से 2 गया, 9, और 4 बच्चा, 4 में से 4 गया, 0, 9 में से 9 गया, 0, 8 में से 2 गया, 6, तो 60 kg, 96 g, अब एक दुख मैं यला करता हूं, देखो, 10 में से 4 गया, 6, एक 3 बच्चा, 1 कैरी किया, 13 में से 9 गया, 4, यहां 8 बच्चा, 8 में से 3 गया, 5, 1 कैरी किया, 10 में से 2 गया, 8, यहां 5 बच्चा, 5 में से 1 गया, 4, और 4 में से 2 गया, 248 kg, 546 g, ठीक, यह वाले दोनों कोशन, B और C, आप अपने से करेंगे, यह दोनों तो करी रहे हैं, इन दोनों को भी बुक में करेंगे, अब यह कोशन न नमबर 1 को आपने बुक पे कर लिया, और इसको कॉपी पे करना है, देखो मैं एक कोशन आपको कॉपी पे करके बताता हूँ, तो आप अपनी कॉपी ओपन कर लेंगे, ठीक, आप देखो कोशन लिखेंगे कैसे, पहले यह देखो, समझो, कोशन नमबर 2 का ए, बुक में से क कोशन देखेंगे आप है न, 895 केजी, 621 ग्राम, फ्रॉम, 951 केजी, 922 ग्राम, अब इसमें से इसको माइनस करना है, तो उपर हम लोग केजी लिख लेंगे, और इधर ग्राम लिख लेंगे, तो 895 केजी, 621 ग्राम, इसमें से गलत मैंने लिखा, पहले हमें उपर बड़ा वाला लिखना है न, पहले बड़ा वाला लिखना है हमें, जो ग्रेटेस्ट डिजिट है, 951 ग्राम, 951 केजी, 922 ग्राम, 895 केजी, उसमें से माइनस करना है, 621 ग्राम, माइनस किया, 2 में से 1 गया, 1, 2 में से 2 गया, 0, 9 में से 6 गया, 3, 11 में से 5 गया, 6, 14 में से 9 गया, 5, और ये 8 में से 8 गया, 0, माइनस हो गया, ठीक, आप देखो, A वाला किया, मैं D वाला करना हूं, पहले यहां कोशन लिख लेंगे, 750 केजी, 600 ग्राम, फ्रॉम, 944 केजी, 177 ग्राम, ठीक, तो चलो हम लोग अब इसको सब्ट्रेक्ट करते हैं, तो सबसे पहले उपर हम लोग लिखेंगे केजी, फिर लिखेंगे इदर ग्राम, 944 केजी, 177 ग्राम, उसमें से 750 केजी, और 600 ग्राम हमें माइनस करना है, ठीक, 7 में से 0 गया, 7, 7 में से 0 गया, 7, अब 1 में से 6 नहीं जा सकता है, यहां से carry करेंगे, तो यह हो जाएगा, 10, 10, 11, 11 में से 6 गया, 5, यहां 3 बच्चा, 13 में से, यहां तो यह 3 में से 0 गया, 3 हो जाएगा, 14 में से 5 गया, 9, यहां 8 बच्चा, 193 kg, 577 ग्राम हो गया, यह यहां पर देखो हमने कर लिया, नोट कर लो, अब यह बाकी के कोशन आपको कॉपी पर अपने से कर ले, अब लोग आगे बढ़ते हैं बिटा, आगे देखो यहां पर कोशन क्या है, A space suit is much more than a set of clothes, astronaut wear on space walk, जो space suit होता है, वो astronaut पहनते हैं, astronaut जो space में जाते हैं, अंतरिक्ष में जाते हैं, उनको astronauts बोलते हैं, Space suit has helmet, उसमें क्या होता है, helmet होती है, hand gloves, jacket, socks, etc, the weight of each component is given, can you find, अब देखो, helmet का बजन कितना है, 10 kg, 100 gram, oxygen cylinder उसमें लगा आता है, 25 kg, 900 gram, ठीक है, body suit जो होता है, 16 kg, 1400, 400 gram, boots जो है, 2 kg, 600 gram, और जो यहां पर जो उसका नीचे, यह उपर जो पैंट होती है, यह वाली, तो इसी 11 kg, 300 gram, the weight of space suit without oxygen cylinder, तो करना है, देखो, मैं समझा दे रहा हूँ, उसको आप करेंगे अपने से, ठीक है, without oxygen cylinder, तो oxygen cylinder को नहीं note करेंगे, इसको, इसको, इसको और इसको plus कर देंगे, answer बता देंगे, the weight of space suit with oxygen cylinder, अब सबको plus कर देंगे, पहले वाले में इसको, helmet, body suit, है न, और 11 kg, 300 gram, और boots, इन सबको plus कर देंगे, और second वाले के अंदर, B वाले के अंदर, सबको plus कर देंगे, ठीक है, यह आपकी बेटा, जो exercise थी, वो complete हो गई, next class में फिर हमलों मिलेंगे, तब तक के लिए, bye,